ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज 91 न्यूज 91 अवाज हम सब की नमस्कार मैं हूँ जोती आप देख रहे हैं न्यूज 91 राजस्थान दुंगरपुर बासवाड़ा बॉलिटिन में आपका स्वागत है प्रदेश और संभाग की ताजातरीन खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं चलिए खबरों का सिलसला शुरू करने से पहले नज़र डालते हैं अब तक की टॉप हेडलाइन्स पर मारकिन को बारवी पास कराने के चक्कर में किराएदार ने डमी अभिहर्थी से दिलाई परिक्षा शिकायत मिलने के बाद दलाल और डमी अभिहर्थी दोनों गिरफटार आचार सहिता उलंगन के आरोप में एक शक्त खिरासत में शौदर लाग की नज़री के साथ कार भी पुलिस ने की जब और रहगीरों से मारपीट करने और शराब के लिए पैसे मांगने के आरोप में 6 गिरफटार घटना में प्रयोंक्त मोटर स्टाइकल भी जब बासवाड़ा पुलिस ने डमी अभिहर्थियों द्वारा परिक्षा दिये जाने के मामले में महस 24 घंटे में ही कारवाई करते हुए डमी अभिहर्थी और उसके साथ आने आरोपी को गरफटार किया है बारवी ओपन बोर्ड परिक्षा में डमी अभिहर्थी बैटने के मामले में कारवाई करते हुए पुलिस ने एक दलाल के साथ अभिहर्थी को गिरफटार कर लिया है बास्वाडा पुलिस ने डभी अभ्यष्टियों पारा परिक्षा दिये जाने के शिकायत मिलने के बाद इस मामले में कारवाई करते हुए सरेडी बड़ी के रहने वाले दलाल संतोष कटारा को गिरफतार करते हुए डमी अभियरती रंजना भगोरा को भी गिरफतार कर लिया है पुलिस ने परिक्षा में डमी अभियरती बैटने के मामले में खुलासा करते हुए बताया है कि आरोपी दलाल अपनी मालकिन सोनल सोनी को बारवी पास कराने के लिए दमी अभ्यर्थी लाया था और दमी अभ्यर्थी से परिक्षा दिला कर अपनी मालकिन को पास कराना चाहता था लेकिन मामली की शिकायत मिलने के बाद पुलिस ने इसका खुलासा करते हुए दलाल संतोष कटारा के साथ डमी अभ्यर्थी बनकर परिक्षा देने के आरोप में रंजना भगोरा नामक महिला को गिरपतार किया है पुलिस मामले की तप्तीश कर रही है पुलिस इस पूरे मामले में दोनों से गहन पूश्टाच कर रही है उसके बाद में मुसंदान करके और हमने जो आरोपी थे और से दूश्टाच की तो उन्होंने अपना जुर्म कबूल किया है और सुनल सोने के स्कांद पर रंजना के द्वारा परिक्षा देना पाया गया तब्तीश करके और इस पूल वालों के व्यान लिक्के अपने दोनों को गिर्पतार करी है रंजना को और सुन्तोस कटा आगे जो भी सुनल सोनी और जिसमें इनकी भूमिका है इनके खिलाब भी कर रहे है डूंगरपूर पुलिस ने आगामे विदान सभा उप्चुनाओं के मद्य नजर आदर्श आचार सहिता का उलंगन करने के मामले में बड़ी कारवाई करते हुए माहिपुल चैक पोस्ट पर एक कार से ले जाई जा रही नकदी बरामत की है पुलिस ने बड़ी मात्रा में नकदी जब्त करते हुए कार और कार चालक को अपने में कब्जिम लिया है कार की जांच की गई तो उसमें रखी 14 लाग रुपए की नकदी बरामत करते हुए पु की इस दोरान चैकिंग में बिना किसी वैद दस्तावेज के 14 लाख रुपए नकदी लेकर जा रहे एक कार चालक को हिरासत में लिया गया है साथ ही लगबग 12 लाख रुपए मुल्क के कार भी जब्त की गई है इस कारवाई में पुलिस ने करंड सिंग पुत्र डुले नेता लागों होने के बाद चुनाव से जुड़े सभी मामलों में पुलिस सकती से निगरानी रख रही है ताकि अवैद करती वीदियों पर रोक लगाई जा सके दंबूला पुलिस द्वारा रागीरों के बाहन रोकने और उन्हें दरा धमका कर शराब पीने के लिए रुपए मांगने की शिकायत पर कारवाई करते हुए च्छै आरोपियों को गिरफतार किया है दंबूला धाना पुलिस ने प्रार्थी मुहमद इसमाईल पिता हनीफ लखारा की रिपोर्ट पर कारवाई करते हुए च्छै आरोपियों को गिरफतार किया है रागीरों से मारपीट करने के मामले में च्छै आरोपियों को गिरफतार करते हुए इस मामले का खुलासा किया है ओबरी जिला डुंगरपुर के रहने वाले मुहमद इसमाईल ने ए एक नवंबर 24 वो और उनका ड्राइवर अंकित पंचाल इको गाड़ी लेकर एहमदाबाद से बापस अपने घर ओबरी आ रहे थे तड़के करीब तीन बजे के आसपास दरियाटी रोड छात्रवास के पास पुल पर चार-पांच लड़के बाइक आड़ी कर रोड पर थे जिन्होंने इको गाड़ी को रुखवा लिया और शराब पीनी के लिए पैसे मांगने लगे ड्राइवर ने मना किया तो मेरी ड्राइवर और मेरी साथ मार पीट करने पर उतारू हुए और पत्थर मार कर इको गाड़ी के कांच फोड दिये मामला दर्सकर अनुसंधान करते हुए पुलिस ने मुखबर की सूचना क्या दार पर संदिक व्यक्तियों के रूप में महेश पिता रमेश ताबियार अमन पिता हुका उमर राजा पिता नरेश होरंगी मगन पिता उंकार खाट निवासियान पीठ पुलिस थाना धंबूला और अनिल पिता दलपत गो प्रयुक्त मोटर सैकल बरामत करते हुए सभी आरोपियों को गिरफटार किया गया है पाली जिली के खिमवाडा थाना शेदर के कोर्ट सुलंकिया पुलिस चौकी पर तैनात एक सिपाही को रिश्वत लेते हुए ट्रैप किया है ब्रश्टाचार निरोधक ब्योरो एसीप मरी हुई मिले थी मामले में करवाई नहीं करने के बदले खिमाणा थाने के कोर्ट सुलंकिया चौकी में कारिचर कौंस्टेबल कानराम मीना ने 20,000 के रिश्वत की मांग की बार बार रिश्वत देनी के लिए परिशान करने लगा शिकायत मिलने पर एसीबी पाली प्रतम एकाई ASP धर्मेंदर डूकिया के नेतरतों में शिकायत का सत्यापन किया गया शिकायत सही पाए जाने पर मामले में मंगलवार को ACP टीम ने करवाई करते हुए आरोपी कॉंस्टेबल कानरा मीना को परिवादी से 10,000 रुपए रिश्वत के रूप में लेते हुए रंगे हाथों ट्रैप कर गिरफ्तार किया उन्होंने बताया कि आरोपी कॉंस्टेबल ने शिकायत के सत्यापन के दौरान परिवादी से 5,000 रुपए पूरों में ले चुका था ACP ने कॉंस्टेबल को ट्रैप किया है आगे की कारवाई की जा रही है चलते चलते फिर नज़र डालते हैं अब तक के टौप एडलाइन्स पर मार्किन को बारवी पास कराने के चक्कर में किरायदार ने डमी अभिहर्थी से दिलाई परिक्षा शिकायत मिलने के बाद दलाल और डमी अभिहर्थी दोनों के रफटार आचार सहिता उलंगन के आरोप में एक शक्त धिरासत में शौदर लाग की नज़री के साथ कार भी पुलिस ने की जब और रहगीरों से मारपीट करने और शराब के लिए पैसे मांगने के आरोप में 6 गिरफटार घटना में प्रयोंक्त मोटर स्टाइकल भी जब अपने स्मार्टफोन पर प्रदेश भर की कबरों से अपडेट रहने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बैल आइकल ज़रूर दबाएं तिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही दीजे जाज़त ज्योती को आप बने रहें न्योज नाइटीवन राजस्थान की